हेलो स्टूडेंट, हमारा प्रश्न है, padap me bhojan ka sthanantaran kaise hota hai? ठीक है, पेड़ पौधे में भोजन का स्थानांतरण किस प्रकार से होता है? चलिए इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं। देखिए, पादपों की पत्तियां प्रकाश संश्लेषण क्रिया से अपना भोजन तैयार करती है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है? वह प्रक्रिया जिसमें पेड़ पौधे सूर्य के प्रकाश की सहायता से तथा अपनी जड़ों की सहायता से मिट्टी से खनिज जल लवण लेकर अपना भोजन स्वयं तैयार करती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। और वहाँ से पादप के अन्य भागों में भेजा जाता है। प्रकाश संश्लेषण के विलय उत्पादों का वहन स्थानांतरण कहलाता है। क्या कहलाता है वह? वहन स्थानांतरण कहलाता है। यह कार्य संवहन ऊतक के फ्लोएम नामक भाग के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? यह फ्लोएम नामक भाग के द्वारा किया जाता है। फ्लोएम इस कार्य के अतिरिक्त एमिनो अम्ल तथा अन्य पदार्थों का परिवहन भी करता है। ये पदार्थ विशेष रूप से जड़ के भंडारण अंगों, फलों, बीजों और वृद्धि वाले अंगों में ले जाए जाते हैं। ठीक है, भोजन तथा अन्य पदार्थों का स्थानांतरण संगलन साथी कोशिका की सहायता से चालनी नलिका में ऊपरमुखी तथा अधोमुखी दोनों सिराओं में होता है। फ्लोएम से स्थानांतरण का कार्य Xylem के विपरीत होता है। किसके विपरीत होता है? Xylem के विपरीत होता है। यह ऊर्जा के उपयोग से पूरा होता है। सुक्रोज जैसे पदार्थ फ्लोएम ऊतक में एटीपी से प्राप्त ऊर्जा से ही स्थानांतरित होते हैं। यह दाब पदार्थों को फ्लोएम से उस ऊतक तक ले जाता है जहां दाब कम होता है। यह पादप की आवश्यकता अनुसार पदार्थों का स्थानांतरण कराता है। ठीक है, वसंत ऋतु में यही जड़ और तने के ऊतकों में भंडारित शर्करा का स्थानांतरण कलिकाओं में कराता है, जिसे वृद्धि के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो इस तरह से स्टूडेंट पादपों में भोजन का स्थानांतरण होता है।